इस वीडियो में हम देखेंगे फोटो सेंस के अंदर आप अपनी इमेज कैसे ओपन कर सकते हैं और कैसे आप नई image बना सकते हैं या नई file create कर सकते हैं इमेज ओपन करने के लिए सबसे पहले फाईल मेनू में जाइए वहाँ open file के बटन को क्लिक कीजे, ओपन फाइल क्लिक करते ही ब्राउजर ओपन हो जाएगा, वहाँ पे जिस भी इमेज को आप ओपन करना चाहते हैं उस इमेज को सिलेक्ट कर लीजे, अगर आप एक साथ एक से ज्यादा इमेज ओपन करना चाहते हैं, तो shift दबा के या control प्रोल दबा के आप एक साथ बहुत सारी image सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद open के बटन को क्लिक कीजी तो आपकी सारी image एक साथ open हो जाएगी। और यही image के यहां उपर की side में टैब दिखाई दे रहे हैं। जिस भी image को आप document window में preview करना चाहते हैं उस tab पे क्लिक करना है। जैसे ही आप उस tab पे क्लिक करेंगे तो वो image preview हो जाएगी। इसी tab में जाने के लिए keyboard में control tab नाम के shortcut दिये हुए हैं। उसका भी आप use कर सकते हैं। सूत lingerогब एड़क प्लीम्ट उस cold करतं हैं। झाइक करते हैं, जाधने क्लिये नाम करते हैं।